Amitabh Bachchan और Rajiv Gandhi, यानी अपने अपने आसमान के दो सूरज। एक ने बंबई की 35 एमएम की सिल्वर स्क्रीन पर अपने आप को महानायक साबित किया, तो दूसरा देखते ही देखते इस देश की सियासत का नायक बन बैठा, इस देश का मुखिया बन बैठा। अगर यही सोच रहे हैं तो गलत सोच रहे हैं, क्योंकि अमिताभ और राजीव अपने अपने आसमान के दो सूरज नहीं, बल्कि वो दो दरख्त हैं जो दिखाई तो पड़ते हैं अलग-अलग जमीन पर रोपित, मगर जमीन के नीचे कहीं गहरे उनकी जड़ें एक दूसरे में इस कदर पैबस्त हैं कि एक की जड़ें हिलाएंगे तो दूसरा दरख्त दरक जाएगा और एक के दरख्त हिलाएंगे तो दूसरे की जड़ें हिल जाएंगी। ये Amitabh Bachchan और Rajiv Gandhi की वो महागाथा है जिसके हर मोड़ से गुजरते हुए आप अमिताभ और राजीव की एक नई कहानी से परिचित होते चलते हैं और हर कहानी में आपको अमिताभ और राजीव का अक्स नजर आता है। अगर अमिताभ के फिल्मी संघर्ष की महागाथा सुनने बैठते हैं तो राजीव हर समय नजर आते हैं, और अगर राजीव के सियासी सबक याद करते हैं तो हर जगह अमिताभ का अक्स नजर आता है। अमिताभ और राजीव की इस महागाथा के एक मोड़ से गुजारते हुए आज हम भी आपको वहां ले चलेंगे जहां तक शायद आप कभी नहीं पहुंचे होंगे। आज की इस मुलाकात में हम आपको Amitabh Bachchan के फिल्मी संघर्ष और Rajiv Gandhi की जिंदगी के उस दिलचस्प वाकये से होकर गुजारेंगे जहां से गुजरते हुए आपके होठों पे एक हल्की सी मुस्कान और चेहरे पे हल्की सी लाली अपने आप आ जाएगी। आज की इस मुलाकात में आपको क्या बताने वाले हैं, पहले ये बता देते हैं। Amitabh Bachchan की पहली फिल्म कौन सी है? जंजीर, नहीं सात हिंदुस्तानी, नहीं रेशमा और शेरा। कौन सी है पहली फिल्म, कैसे मिली थी और इसमें Rajiv Gandhi और Indira Gandhi का क्या योगदान था? दिलचस्प कहानी है, नहीं सुनी होगी आपने, इस बात की सौ फीसदी गारंटी है। तो साथ में बने रहेंगे तो इस कहानी से भी परिचित हो जाएंगे। मुद्दा नंबर दो, Rajiv Gandhi को कैसे मिल गई थी फिल्म? फिल्मों में काम तो राजीव ने कभी किया नहीं, तो राजीव को फिल्म कैसे मिल गई और अमिताभ का रोल काट के कैसे मिल गई? कौन सी थी वो फिल्म? तमाम बातें आपको मालूम चलेंगी, बस हमारे साथ इस यात्रा में बने रहिए तो अमिताभ और राजीव के कई दिलचस्प किस्सों से परिचित होते चलेंगे जो हमने अभी आपको इस कतार में गिनाए भी नहीं है। आज से तकरीबन बावन तिरपन साल पहले की बात होगी। साल था उन्नीस सौ सड़सठ, दिल्ली का पालम हवाई अड्डा और हवाई अड्डे पे उतरा था लंदन से आया हुआ एक जहाज। जहाज जिसकी अगवानी करने के लिए कांग्रेस के बड़े-बड़े नेता, बड़े-बड़े मंत्री पलके बिछाए हुए खड़े थे। क्यों? क्योंकि इस जहाज से आ रहा था इस देश के प्रधानमंत्री का बेटा Rajiv Gandhi जो लंदन से अपनी पढ़ाई पूरी करके भारत वापस लौट रहे थे, हवाई जहाज के गेट पे जैसे राजीव पहुंचे, नीचे खड़े मंत्री राजीव की ओर लपके, भैया सामान लाइए, भैया सामान लाइए, हम रखते हैं, आप मत उठाइएगा, कष्ट ना हो आपको। लेकिन राजीव ने अपने सारे बैग दे दिए, मगर उनके हाथ में एक पैकेट था जिस पैकेट को वो किसी को देना नहीं चाह रहे थे। एक मंत्री महोदय तो लपक ही पड़े, भैया वो पैकेट भी दे दीजिए। राजीव ने कहा नहीं, ये पैकेट मेरे ही पास रहेगा। सबने सोचा लगता है भैया लंदन से कुछ खास लेकर आए हैं। सब सोचे चलो कोई बात नहीं। राजीव जैसे ही जीने से नीचे उतरे, मंत्री महोदय आ गया है, भैया गाड़ी तैयार है, चलिए इंदिरा जी आपका इंतजार कर रही हैं नाश्ते की टेबल पे। राजीव ने कहा तुम चलो, मम्मी से कह देना मैं एक घंटे बाद आऊंगा। सबको पता था राजीव दिल्ली में अगर अपने घर नहीं जा रहे हैं तो कहां जा सकते हैं। एक ही तो घर था, तेजी बच्चन का घर, यानी Amitabh Bachchan का घर। राजीव अपनी मनपसंद खुली जीप में सवार हुए और सेल्फ ड्राइव करते हुए सीधा तेजी बच्चन के घर पहुंचे। डोर बेल बजाई, दरवाजा खुला। राजीव को लगा अमिताभ निकलने वाले होंगे तो झपट के गले लगने वाले थे कि अचानक ठिठक गए, क्योंकि दरवाजे के भीतर से तेजी बच्चन बाहर आई थी, यानी अमिताभ की मम्मी। राजीव ने नमस्ते किया, आंटी नमस्ते। तेजी बच्चन ने जवाब दिया, नमस्ते बेटा राजीव, कब आए लंदन से? राजीव ने कहा बस अभी अभी आया आंटी। वैसे अमित कहाँ है? तेजी ने कहा उसने बताया नहीं था तुम्हें, वो तो गया बॉम्बे। राजीव ने कहा बॉम्बे गया? इतने सारे लेटर्स में तो उसने मुझे कभी नहीं बताया कि वो बॉम्बे जाने की सोच भी रहा है और बॉम्बे चला गया। तेजी ने कहा अचानक डिसीजन ले लिया। राजीव ने कहा वैसे करने क्या गया है? तेजी ने कहा फिल्मों में काम करने। राजीव ने कहा फिल्मों में काम करने? ये तो राजीव को पहले से मालूम था कि अमिताभ को फिल्मों में जरा रुचि है। अब आप बोलेंगे वो कैसे? तो वो ऐसे कि 1950-55 के दशक में हॉलीवुड फिल्मों की स्पेशल स्क्रीनिंग कराई जाती थी राष्ट्रपति भवन के भीतर, और अमिताभ राजीव घंटों घंटों बैठ के हॉलीवुड की फिल्में देखा करते थे। यही वो जगह थी जहां पहली बार अमिताभ के कोरे मानस पर फिल्मों में काम करने का नशा सवार हुआ था, जहां पहली बार अमिताभ को एहसास हुआ कि वो भी 35 एमएम की सिल्वर स्क्रीन पर अपने आप को हीरो के तौर पर देखना चाहते हैं। अमिताभ ने ये बात राजीव को भी बताई थी, इसलिए राजीव को इतना तो इल्म था कि अमिताभ को फिल्मों में काम करने में मजा आएगा। मगर क्या फिल्में मिल गई? तो तेजी ने कहा नहीं मिली नहीं है, ढूंढने गया है।
तो राजीव को लगा अच्छा यानी फिल्मों में काम ढूंढने गया है, खैर कोई बात नहीं। तेजी बच्चन से नमस्ते करके वापस खुली जीप में बैठ के राजीव अपने घर आए, इंदिरा के साथ नाश्ता किया और फिर उसी दोपहर फ्लाइट से बंबई के लिए रवाना हो गए। जब बंबई पहुंचे तो अमिताभ का हाल देख के राजीव की आंखें फटी की फटी रह गईं। ये वही अमिताभ हैं जो दिल्ली के आलीशान बंगले में रहा करते थे। ये वही अमिताभ हैं जिनकी पढ़ाई नैनीताल के आलीशान शेरवुड स्कूल में हुई थी। लेकिन वही अमिताभ बंबई की गलियों की खाक छान रहे थे। अमिताभ का स्वास्थ्य इतना गिर गया था कि राजीव को भरोसा नहीं हो रहा था ये उनका अमिताभ है। लेकिन अमिताभ के दिमाग पे बस एक ही नशा था, फिल्मों में काम करना है तो फिल्में चाहिए ही चाहिए, और फिल्में मिलने के लिए डायरेक्टर और प्रोड्यूसर्स के घरों के चक्कर काटना मजबूरी थी। डायरेक्टर और प्रोड्यूसर्स के दफ्तरों के चक्कर काट काट के Amitabh Bachchan इतने कमजोर हो चुके थे कि राजीव ने सबसे पहले तो उन्हें यह सलाह दी कि तुम अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखो। राजीव को बड़ी चिंता हुई, छुटपने का यार था। राजीव ने सोचा अब अमिताभ के साथ कुछ दिन बंबई में रहा जाए। सोचिए, प्रधानमंत्री का बेटा अपने दोस्त के साथ उसके फिल्मी संघर्ष में साथ देने के लिए बंबई की गलियों की खाक छान रहा था। Rajiv Gandhi और Amitabh Bachchan दोनों साथ में डायरेक्टर और प्रोड्यूसर्स के चक्कर काटने लगे। 10 बाई 10 के कमरे में राजीव ने न जाने कितनी रातें गुजारी होंगी। यानी इस देश के प्रधानमंत्री का बेटा, Indira Gandhi का बेटा, जवाहरलाल नेहरू का नाती, जिसके लिए इस देश के बड़े-बड़े होटल से लेके सबसे टॉप क्लास बंगलों तक के रूम्स खाली पड़े थे कि वो जहां चाहे, जब चाहे, जैसे चाहे सो सकता है। वो 10 बाई 10 के कमरे में सिर्फ इसलिए सो रहा था क्योंकि उसका यार बंबई की संघर्ष में जुटा हुआ था। राजीव वहां अपना नाम कभी नहीं बताया करते थे। नाम क्या, सरनेम समझिए। ये राजीव की शुरू की आदत थी जो राजीव ने आगे भी जारी रखी थी। कभी भी अपना नाम गांधी सरनेम लगा के नहीं बताते थे, हमेशा नाम पूछो तो राजीव ही बताते थे। उन्हें पसंद नहीं था कि गांधी नाम सुनते ही लोग उनके साथ बड़ा असहज सा व्यवहार करने लगते हैं। खैर, राजीव और अमिताभ बंबई में संघर्ष कर रहे थे। एक दिन गुजरा, हफ्ते गुजरे, महीने गुजर गए। अमिताभ को फिल्में थी कि मिलने का नाम नहीं ले रही थी। भाई कोई क्यों देगा अमिताभ को फिल्में? ना अमिताभ की शक्ल अच्छी थी, ना अमिताभ कोई नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के गोल्ड मेडलिस्ट थे, ना अमिताभ ने इसके पहले कोई फिल्में की थी, तो काय को देगा कोई फिल्म अमिताभ को? ना बड़ी रोमांटिक मिजाज के हीरो नजर आते थे। उन दिनों राजेश खन्ना का दौर हुआ करता था, सभी कोई रोमांटिक फिल्में बनाने में व्यस्त था, तो अमिताभ को फिल्में देगा कौन? फिल्में मिल ही नहीं रही थी। थक हार के राजीव ने सोचा अब इसमें अपना सोर्स लगाया जाए, यानी अब अपनी सियासी ताकत का इस्तेमाल किया जाए। राजीव दिल्ली पहुंचे और इंदिरा से बोले, मम्मी अमिताभ को फिल्मों में काम नहीं मिल रहा है, इसलिए अब आपको कुछ करना पड़ेगा।
इंदिरा को ने सुना अमिताभ फिल्मों में काम करना चाहता है और फिल्में नहीं मिल रही हैं। इंदिरा भी अमिताभ को बचपन से जानती थी, जान छिड़कती थी जनाब। Amitabh Bachchan को जितना प्यार Indira Gandhi और पंडित जवाहरलाल नेहरू से मिला है उतना शायद बिरलों को नसीब होता है। इंदिरा ने खत लिखा बॉलीवुड के मशहूर डायरेक्टर ख्वाजा अहमद अब्बास के नाम। खत में लिखा, आप अपनी आने वाली फिल्म में इस नए लड़के Amitabh Bachchan को अपने सबसे महत्वपूर्ण किरदार के लिए फाइनल करेंगे, ऐसा मेरा सुझाव है। अब Indira Gandhi का सुझाव आदेश होता है और किसकी मजाल कि Indira Gandhi का आदेश टाल दे। ख्वाजा अहमद अब्बास ने अपनी आने वाली बहुप्रतीक्षित फिल्म सात हिंदुस्तानी के सबसे महत्वपूर्ण किरदार के लिए Amitabh Bachchan का नाम फाइनल कर लिया। बस यहीं से शुरू हो जाती है Amitabh Bachchan की फिल्मी कैरियर की गाड़ी। पहली फिल्म सात हिंदुस्तानी दिलवाई थी Indira Gandhi ने। अमिताभ की शूटिंग शुरू हो गई। जब शूटिंग शुरू हो गई तो अमिताभ व्यस्त हो गए। अमिताभ व्यस्त हो गए तो राजीव ने सोचा चलो अब हम भी अपनी तैयारी करते हैं। किसकी? Politics की नहीं, Politics में तो राजीव को जाना ही नहीं था। राजीव पायलट का क्रैश कोर्स करने के लिए देहरादून चले गए। देहरादून से दिल्ली आना जाना लगा रहता था। इधर अमिताभ की शूटिंग चालू थी तो दोनों में बातचीत जरा कम हो पाई। छह महीने गुजर गए। इसी बीच सात हिंदुस्तानी आके रिलीज भी हो गई। रिलीज भी हो गई और पिट भी गई। इतनी बुरी पिटी कि अमिताभ का कैरियर शुरू होने से पहले ही खत्म हो गया। माने Amitabh Bachchan जो पहले एज अ फ्रेशर नजर आते थे, अब एज अ फ्लॉप फिल्म के हीरो नजर आने लगे। पहले तो फिर भी कोई चांस था कि चलो फ्रेशर के नाते अमिताभ को कोई फिल्म मिल जाए, अब तो और नहीं मिलने वाली थी क्योंकि Amitabh Bachchan एक फ्लॉप फिल्म के हीरो हो चुके थे। तो Amitabh Bachchan के लिए संघर्ष खत्म होने के बजाय और ज्यादा बढ़ गया था। इधर राजीव को तो ये सब बातें मालूम ही नहीं थी। राजीव उधर ट्रेनिंग में व्यस्त थे। ट्रेनिंग पूरी करके एक दिन राजीव दिल्ली आए तो अमिताभ को फोन लगाया। फोन लगाया तो सामने से अमिताभ ने अपना हालचाल सुनाया। हालचाल सुनकर राजीव के हाल ऐसे बिगड़े कि राजीव को कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि हुआ क्या, क्योंकि राजीव तो पिछले छह महीने से यही सोच रहे थे कि सात हिंदुस्तानी मिल गई है अमिताभ को, तो अमिताभ का भी फिल्मी कैरियर चल ही पड़ा होगा। उस दिन राजीव को मालूम चला कि ना वो फिल्म चली थी ना अमिताभ का कैरियर चला था। और तो और पहले तो थोड़ी बहुत उम्मीद थी भी कि अमिताभ को फिल्म मिल जाए क्योंकि अमिताभ फ्रेशर थे। अब तो कोई भी उम्मीद नहीं है कि अमिताभ को दूसरी फिल्म मिलेगी क्योंकि अब तो अमिताभ एक फ्लॉप फिल्म के हीरो हैं। तो फ्रेशर को तो फिर भी कोई फिल्म देके रिस्क ले सकता है, फ्लॉप फिल्म के हीरो को भला कौन फिल्म देगा। तो राजीव को लगा अब इसमें अमिताभ को फिर से एक दफा मम्मी की मदद की जरूरत है।
राजीव सीधा इंदिरा के पास गए, बोले मम्मी किसी बड़े प्रोड्यूसर को खत लिखो ताकि किसी बड़े प्रोड्यूसर के बड़े बैनर तले अमिताभ की फिल्म रिलीज हो, जिससे फिल्म भी चले और अमिताभ का कैरियर भी चले। इंदिरा ने तुरंत राजीव से पूछा, चलो बताओ बॉलीवुड में कौन सा बड़ा प्रोड्यूसर कौन सी बड़ी फिल्म रिलीज करने जा रहा है, उसी को लिख दूं खत। अब राजीव को तो फिल्म जगत का कुछ मालूम नहीं था, चुप हो गए। राजीव चुप हुए, मगर पास खड़ा इंदिरा का एडवाइजर तपाक से बोला, मैडम मैडम सुनील दत्त साहब एक नई फिल्म बना रहे हैं, सुन रहे हैं मल्टी स्टारर है, अगर अमिताभ भैया को इस फिल्म में काम मिल जाएगा तो गजब हो जाएगा, पक्का हिट हो जाएंगे अमिताभ भैया। इंदिरा ने कहा अच्छा। लगे हाथ इंदिरा ने अपने लेटर हेड से सुनील दत्त साहब के नाम खत लिखा। लिखा, आशा है सुनील दत्त साहब आप इस नए संघर्षशील लड़के के संघर्ष को उसका आयाम देंगे और उसे अपनी आने वाली फिल्म में काम देंगे। अब इंदिरा का सुझाव आदेश ही होता है, फिर चाहे वो ख्वाजा अहमद अब्बास हो या फिर सुनील दत्त हो। सोच के देखिए, इस देश का प्रधानमंत्री एक फिल्मों में काम करने वाले लड़के को फिल्म दिलाने के लिए सिफारिशी खत लिख रहा था, एक नहीं दो दो बार लिख रहा था। भला ऐसा होता है कहीं? लेकिन ये Indira Gandhi थी जिनके लिए Amitabh Bachchan उनके बेटे के ही जैसा था। जो Indira Gandhi अपने बेटे संजय की मौत पर अपने आंसू पूरी दुनिया से छिपा गई थी, वो Indira Gandhi जब बंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में भर्ती अमिताभ को देख के बाहर निकली थी तो अपनी आंखों से बरसती बूंदों को नहीं छिपा पाई थी। यकीन मानिए उस दिन पूरा देश देख रहा था कि दर्द अमिताभ के हो रहा था, मगर दर्द इंदिरा की आंखों में नजर आ रहा था। ये इंदिरा अमिताभ का रिश्ता था जो इंदिरा की मौत तक बदस्तूर जारी रहा। खैर, इंदिरा का ये लेटर पहुंचा सुनील दत्त साहब के पास और सुनील दत्त ने अपने और नरगिस के बैनर तले रिलीज होने वाली आने वाली सुपरहिट फिल्म रेशमा और शेरा के लिए अमिताभ का नाम फाइनल कर लिया। रेशमा और शेरा इतनी बड़ी फिल्म बताई जा रही थी कि बड़े-बड़े फिल्मी पंडित कह रहे थे बॉक्स ऑफिस पे धमाल होगा, लेकिन जब बॉक्स ऑफिस पर रेशमा और शेरा का पटाखा जला तो धमाका के बजाय फुस की आवाज आई, क्योंकि ना बॉक्स ऑफिस पे रेशमा और शेरा चली ना Amitabh Bachchan का कैरियर चला। माने एक दफा फिर सबकी उम्मीदें टूटी, अमिताभ की, इंदिरा की, राजीव की। अमिताभ को तो मानो ऐसा लगने लगा था कि अब बंबई से उनका पैर उखड़ ही चुका है और वो वापस इलाहाबाद की ओर प्रस्थान कर लें। वो तो शुक्र है कि हरिवंश की चिट्ठी पहुंच गई थी, जिसकी वजह से अमिताभ बंबई में रुक गए, लेकिन बड़े परेशान थे। फिल्में थीं कि मिलने का नाम नहीं ले रही थी, क्या करें क्या ना करें, इलाहाबाद लौट नहीं सकते थे।
इसी बीच राजीव ने एक दफा फिर बंबई का रुख किया, क्योंकि राजीव ने टेलीफोन से बातचीत के जरिए ही सही मगर अमिताभ के दिल का हाल जान लिया था कि अमिताभ को एक सपोर्ट की जरूरत है, एक ऐसा साथ जो अमिताभ के कंधे पे बार-बार हाथ रख के कहे यू कैन डू इट। तो यू कैन डू इट कहने अमिताभ का यार एक दफा फिर बंबई पहुंच चुका था। Rajiv Gandhi एक दफा फिर बंबई की गलियों में घूम रहे थे राजीव नाम के साथ, गांधी नहीं बताया करते थे। एक ऐसा ही दिन था, डायरेक्टर प्रोड्यूसर्स के घर के चक्कर काटे जा रहे थे। अमिताभ के पास फोन आया। ये फोन अमिताभ के दोस्त अनवर का था। अनवर जो लेजेंड एक्टर और डायरेक्टर महमूद के छोटे भाई थे। अनवर ने अमिताभ से कहा, दोस्त तुम्हारे लिए एक काम की खबर है। अमिताभ ने कहा, क्या? अनवर ने कहा, भाईजान एक फिल्म बनाने वाले हैं, क्या पता तुम्हें ही काम मिल जाए। अमिताभ ने कहा, दिला देते यार तो बड़ी मेहरबानी होती। अनवर ने कहा, ऐसा करो आज शाम को 5 बजे मेरे घर आओ, भाईजान से मिलवा देता हूं तुम्हें। अमिताभ ने कहा ठीक है। शाम को 5 बजे अमिताभ राजीव को लेके अनवर से मिलने उनके घर गए। अनवर ने राजीव को देखा। अनवर राजीव को पहले भी कई बार देख चुके थे, तो अनवर तो जानते थे कि ये Rajiv Gandhi हैं, लेकिन महमूद को तो पता नहीं था कि अनवर आज देश के प्रधानमंत्री के बेटे को अपने साथ लाने वाले हैं। तो अनवर ने दिमाग लगाया कि जैसे ही वो कमरे में घुसेगा तुरंत महमूद के कान में जाके बता देगा, ताकि महमूद साहब भी जरा अदब से बिहेव करें, क्योंकि कहीं प्रधानमंत्री के बेटे के साथ बदतमीजी कर दी तो प्रधानमंत्री की भौहें तन जाएंगी और फिर मामला जरा गड़बड़ हो जाएगा। अनवर ने कहा, आओ आओ अमिताभ, और ऐसा करते हुए जीने से ऊपर चढ़े और ऊपर महमूद के कमरे का दरवाजा खोला। दरवाजा खोला कि अनवर की आंखें फटी की फटी रह गईं। अनवर ने देखा सामने महमूद साहब नशे में धुत, शराब के नशे में नहीं, महमूद साहब शराब का नशा नहीं करते थे, टैबलेट का नशा करते थे। कॉम्पोज नाम की एक टैबलेट आती थी, उसके ओवरडोज के जरिए महमूद नशा करते थे। जैसे कुछ लोग कोरेक्स की बोतल पी के नशा करते हैं ना, बिल्कुल वैसे। तो उस नशे में आदमी बेसुध नहीं होता है, मगर स्मृति पे कुछ ना कुछ असर तो रहता ही है। तो महमूद साहब बैठे हुए थे, हल्की हल्की सी झपकी टाइप की ले रहे थे। अनवर महमूद के पास गए, बोले भाईजान आपकी फिल्म रिलीज होने वाली है ना, उस फिल्म में काम के लिए ये Amitabh Bachchan आए हैं। तो महमूद साहब ने ऐसे देखा तो सामने अमिताभ भी नजर आए, राजीव भी नजर आए। अब महमूद को पता नहीं था इसमें अमिताभ कौन है, राजीव कौन है। तो कैसे ही महमूद ने कह दिया हाँ हाँ ठीक है बैठो बैठो सब लोग। सब लोग बैठे। अब महमूद साहब असहज सा व्यवहार कर रहे थे क्योंकि नशे में थे। अनवर को लगा मामला गंभीर हो सकता है क्योंकि नशे में कहीं महमूद साहब बदतमीज हो गए तो। तो अनवर आया, धीरे से महमूद के कान में कहा, महमूद साहब सामने जो गोरा गोरा लड़का दिख रहा है ये देश के प्रधानमंत्री का बेटा है, तो जरा अदब से रहिएगा, Rajiv Gandhi हैं ये।
लेकिन महमूद ने पता नहीं क्या हुआ, इस बात को गंभीरता से लिया ही नहीं या सुना ही नहीं, एकदम नॉर्मल ऐसे बिहेव कर रहे थे। इसी बीच अनवर ने कहा कि भाई साहब इनकी एक्टिंग बड़ी अच्छी है, ऐसे हाथ दिखाया। इधर अमिताभ बैठे थे, इधर राजीव बैठे थे। अब महमूद को लगा कि अनवर राजीव की बात कर रहे हैं। अचानक ऐसी बातचीत हुई, चाय कॉफी हुई और फिर महमूद ने अपने जेब से पांच हजार रुपए की गड्डी निकाली और अनवर को बुलाया, कहा दे दो उसको। अनवर ने कहा क्या भाईजान? बोला एडवांस है, फिल्म में काम दे रहा हूं, इसे दे दो। तो अनवर खुश हो गया, अमिताभ भी खुश हो गए, चलो भाई साहब फिल्म मिल गई। अनवर हंसते हुए अमिताभ को नोटों की गड्डी देने लगा। तब तक महमूद ने कहा अरे उसे कहां दे रहे भाई, उसे थोड़ी दे रहा हूं रोल, वो बगल वाले लड़के को दो, इतना स्मार्ट लग रहा है वो, इसे मैं इंटरनेशनल स्टार बनाऊंगा, देखना, इसे कहां दे रहे हो, इसे कौन देगा फिल्म। अमिताभ का मुंह लटक गया, राजीव महमूद का मुंह ताकने लगे, अनवर महमूद और राजीव दोनों का मुंह ताकने लगे कि भैया ये चल क्या रहा है माजरा, Rajiv Gandhi को बैठे बिठाए फिल्म मिल गई। खैर अनवर बाद में जाके बोले कि अरे ये फिल्म नहीं करने वाले हैं, Amitabh Bachchan ये हैं। तो उस समय तो महमूद ने मना ही कर दिया, अरे नहीं नहीं, तो इसको मैं नहीं दूंगा फिल्म, फिल्म नोटों की गड्डी इधर लाओ। नोटों की गड्डी लिए जेब में रखे, बोले ठीक है कल आना। मामला टल गया, राजीव और अमिताभ घर आ गए। अगले दिन फिर अमिताभ अनवर गए, इस बार राजीव को लेके गए ही नहीं अमिताभ, सोचे रिस्क काहे ले, पता चले फिर राजीव को कहने लगेगा तो दिक्कत हो जाएगी। खैर ऐसे ही तीन चार चक्करों में महमूद को मनवा ही लिया अमिताभ ने और आखिरकार महमूद की उस फिल्म में अमिताभ को काम मिल ही गया। यह अमिताभ के कैरियर की तीसरी फिल्म बनी। फिल्म का नाम था बॉम्बे टू गोवा। तो कैसा लगा किस्सा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना मत भूलिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Politics जिससे ऐसे ही इंटरेस्टिंग पॉलिटिकल एनेक्डोट्स लगातार आप तक पहुंचते रहें।